मंगल सूत या महा मंगल सूत यानि के जो गले में मंगल सूत पहना जाता है जो और तिस बाते हैं जो मंगल कारी है जिनसे लाब होता है जो महिलाय पहनती है और जानती नहीं है उसके मैं चौदे जो सूत है चौदे मनके, चौदे मोती, चौदे रत्म उनके वारे में पहले बता चुका हूं यहां जो ये गाथा है मंगल सूत की उसमें 15, 16, 17 और 18 नंबर के जो मनके हैं मोती हैं उनके बारे में बताया गया है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए जिससे के आपके बच्चों का मंगल हो आपका मंगल हो आपके पती का मंगल हो आपके परि दानच का मतलब है दानच का मतलब है दानच का मतलब है दानच इसमें जो नियम है वो पंद्रमा है यानि कि दान करना चाहिए दान करें दान क्यों करें क्योंकि आपने जो जरुष से ज़्यादा कमाई की है और जो आपके पास पैसा है वो पैसा आपको बुराई लेके आएगा आप इदर खरच करोगे और जिसके पास में बिलकुल भी पैसा नहीं है जिसके पास में खाने की भी नहीं है वो परिसान होगा वो भी कुछ ना कुछ करेगा यानि जो भूका व्यक्ति होता है मार उसको कहीं न कहीं पापी बना देगी चोर बना देगी हिंसक बना देगी और जो ज़्यादा पैसा वाला है उसके मार कहीं न कहीं उद्धंडी बना देगी उल्टे सीधे काम भी है वो भी नुक्सान दायक होती है ये बिल्कुल सकते हैं इसको भगमार बुद्र ने देखा इसलिए दान की पारमिता बहुत इंपोर्टन बताई है कि अगर आपके पास में इतनी कमाई है इतना साधन है तो आपको कुछ हिस्सा उसका दान में लगातार करते रहना चाहिए उसका आपका धन उसका परिवार और लोगों आपकी तरफ में कभी नुक्सान दायक दश्टी से नहीं देखेंगे क्योंकि जो दान देता रह जाता है सारी दुनिया उसकी साहता करते हैं या अच्छा आदमी है दान देता है तो कभी उसके विरुद में नहीं जाते ऐसा करके दान को बताया है कि दानच का मतलब दान करें और धमचरिया धमचरिया का मतलब है धम की चारी का करें चारी का मतलब होता है जो 24 गंटे में हम कारे करते हैं उसको चारी का बोलते हैं यानि जो दिन चरिया हमारी होती है 24 गंटे में जो 24 गंटे चार चरिया में काम आते हैं यानि उठना, बैठना, लेटना, सोना यानि सोते हैं जब चलते हैं जब उठते हैं और बैठते हैं तो ह जो चरिया है ये धंब चरिया होने चाहिए यानि कि हम 24 गंटे इस बात को ध्यान रखें कि हम से कोई पापकर्म ना हो और कोई किसी का नुकसान ना हो ऐसे 24 गंटे हम विजिल से रहें ऐसा ग्रस्ता ऐसे सभी लोगों को करना चाहिए ये है महामंगर सूत नंबर 16 और 17 में है यात कानंच संग हो यात कानंच संगो का मतलब है यात माने होता है ग्यात यानि कि यातंग यात कानंच का मतलब है यात का यात का का मतलब है ग्यात का का मतलब है जो जानकार है जो भाई हैं बंदत हैं जो रिस्तार हैं नातेदार हैं, वो हमारे ग्यात का हैं, जानकारी में हैं, उनका संग हो ना चाहिए, उनका भरन कुशन करते रहना चाहिए, अगर किसी के पास नहीं है, तो उनको कुशना कुश देते रहना चाहिए, उनका ध्यान रखना चाहिए, अगर कोई ग्यात का जानकार रितदार ना और उसका असल लंबे समय तक आपके सरीर पर रहेगा अठारवा है अनवज्जानी कम्मानी अनवज्जानी कम्मानी का मतलब है अनवज्जती यानि अनवर्जित अनवर्जित का मतलब है वर्जित माने क्या होता है यह नहीं करना चाहिए और अनवर्जित माने क्या होता है जो नहीं करना चाहिए उसको नहीं करना अनवज्जानी का मतलब है जो वर्जित है जिसको मना कर दिया है उसको नहीं करना है क्या मना कर दिया है जैसे मना कर दिया है कि चोरी नहीं करनी है जैसे मना कर दिया है कि ये सामान किसी का जो ले के आए हैं इसको खराब नहीं करना है जैसे मना कर दिया है आपको कि आपको नशा नहीं करना है जैसे मना कर दिया है आपको कि आपको किसी का कोई बाहर कटू सब्द नहीं बोलने है जैसे आपको मना कर दिया है कि दूसरे के सामान को नहीं लेना है जैसे आपको मना कर दिया है कि आपको जोड से नहीं बोलना है जैसे आपको मना कर दिया है कि ज़्यादा खाना नहीं खाना है तो जो मना कर चुके हैं, जो वर्जित हो चुका है वो काम नहीं करने है, कम्मानी का मतलब काम है और अनवज्जानी का मतलब है अनवर्जित, यानि कि जो वर्जित हो चुके हैं वो नहीं करने है, यह है महा मंगल सूत नंबर 18, तो दानच धम्माचरिया चे यातकानच संगहु अनवज्जानी कम्मानी एतन मंगल मुत्तमंग, मंगल मुत्तमंग का मतलब है मंगलों में उत्तम है मंगल बाने कल्यान में सबसे जब जादा अच्छे है गन्यवाद मंगल सुत's का नाम सुना होगा बड़ी-बड़ी एमोशनल पिच्चर आती है मंगल सुत्थ के उपर इस तरही अपनी जान देने को तियार होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सुत्र पे हाट डाले तो हीरों को गुस्सा आ जाता है जो महिला है वो आग बगोला हो जाती है उसमें सक्ति आ जाती है मेरा मंगल सुत्र छीना तो समझो मेरे पती के प्रान छीन दिये ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सूत्र की डालते हैं ताकि मंगल सूत्र बिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सूत्र में जो मनके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सोने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज़्यादा होती है मंगल सुत्र बेसिकली एक गले में पहनने का ऐसा एक अभुशन है एक ऐसा विभुशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और ट्रेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के बारे में आपको इससे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुरसों के और महिलाओं के यानि के जो नर है और नारी है दोनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूड़े भी पहन सकते हैं सबी पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सुत्र बहुत कमाल की चीज़ है उसको पहनना चाहिए औ या आप नर है या नारी है या बच्चे है या पुरुस है या कोई भी आप है मंगल सुत का मतलब है जो कल्यान करे यानि मंगल और सुत्र यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत्र बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करे और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सूत हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सूत इन सूतों को ये सूतों लोगों का कल्यान करते थे बुद्ध की वाणी है 38 उन्होंने बताएं 38 महिलाओं के लिए पुरसों के लिए बच्चों के लिए सबी के लिए समान हैं सबी के लिए बरावर हैं खाली महिलाओं के लिए नहीं है मगर पुरसों ने इन नियमों पर चलना बंद कर दिया इसलिए पुरसों ने इसकी महिमा खत्म कर दी और महिला को जबर जस्ती दिया गया के तुम्हें ये मंगरसूत्र मानने पड़ेंगे तुम्हें याद रहे इसलिए तुवारे गले में ये 1919 मनगों की माला याने की 19 मोती इधर हैं मनी इधर है और 19 मनी इधर है काले रग की, मतलब काले लोग होते थे इसमें काले है और पीले धागे का मतलब है क्योंकि बुद्ध का जो रंग मानते हैं वो भगवा कलर को पीला रंग भी बोल देते हैं भगवा कलर का धागा यानि बुद्ध की बचन है बुद्ध ने बताया है तो मंगल सूत का मतलब है कि 38 वो बात है जो काले लोगों की हैं और जो भगवा ने बताई हैं इसलिए पिले धागे में हैं आपको याद रहे हैं इसलिए उनको 38 मंगों को आप गले में डाल लीजिए और बीच में एक धम चक डाल लीजिए जो बाद में आया तो आपको याद रहेगा कि ये धंकी बात हैं, कल्यान की बात हैं ये उसका पिर्तीक बना जब लोगों ने उन बातों पर चलना छोड़ दिया तो खाली टैडिसन रह गया, परंपरा रह गयी लोग ये तो भूल गए कि काम खत्म हो गया, और बाद मैं व्यापार में बतल गया जितना जिसको बड़ा मंगल सुत जो ले सकता है वो वहाँ अपना धंडा करने लगे और उसके हिसाब से उनके मंगल सुत बिखने लगे फिर ट्रेडिशन बन गया और फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड़ दिया बेसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा तो उसका जीवन बचेगा पती अगर नहीं चलेगा तो पती का जीवन खत्रे में रहेगा ऐसे ही अगर इस्तरी उन 38 सूत्रों को मानेगी तो वो जो मंगल सूत है या महा मंगल सूत है वो सारे मंगल सूत भगवान बुद्ने बताये हैं तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मानते चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद वरहत तक सम्हा संबूत सक्त पुद्धम्सरणू गच्छामीःगं पुद्धम्सरणू गच्छामीःगं पुद्धम्सरणू